हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं न्यूक्लियर पावर से जनरेट होने वाली एनर्जी के बारे में, और इसके बारे में जो जो बात करेंगे पहले वो पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं कि भारत का लक्ष्य क्या है 2031 तक, 2047 तक, और इससे कौन-कौन से stock लाभान्वित होने वाले हैं उसकी एक आ, लिस्ट देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है 2024 आठ मेगा आठ हज़ार मेगावाट। इसका मतलब ये है कि भारत की जो क्षमता है फ़िलहाल में न्यूक्लियर एनर्जी से पावर जनरेशन की, वो 8000 मेगावाट है, और इससे जो पावर जनरेशन होता है वो 8000 मेगावाट होता है। लेकिन 2031 तक भारत सरकार ने लक्ष्य रखा है कि हम 22,448 मेगावाट पावर जनरेशन कर पाएंगे न्यूक्लियर एनर्जी से, न्यूक्लियर प्लांट से, और 2047 तक 1 लाख मेगावाट का पावर जनरेशन हो सकेगा। तो फिलहाल में ये जो बातें निकल के आई हैं, ये बातें जो एईसी के चेयरमैन हैं उनके तरफ से निकल के आई है, और भारत सरकार का ये लक्ष्य आपके सामने है। अगर 2024 से 2031 के बीच में जाना होगा तो तीन गुना ज़्यादा जो है कि तीन गुना हो जाएगा एनर्जी, और अगर यहाँ तक पहुँचना होगा तो आप कैलकुलेट करके आप निकाल सकते हो। तो दोस्तों, ऐसे में कुछ stock हंड्रेड टाइम होंगे, कुछ stock दो सौ टाइम भी होंगे, कुछ एक हज़ार टाइम्स भी होंगे। तो ऐसे में आपको कुछ stocks पकड़ के रखने हैं कि वो कौन से stocks हैं जिनको कि फ़ायदा हो सकता है। तो ऐसे में जो पहला stock निकल के आ रहा है, ऐसे में तो कुछ बड़ी बड़ी कंपनियाँ होंगी, जैसे कि N T P C. N T P C का नाम पहला आता है, आप इसको भी नज़र में रख सकते हो। ये कंपनी उसके लिए काम करती है, जिन लोगों को पीएसयू में इंटरेस्ट है वो इस कंपनी को ज़रूर नज़र में रखें न्यूक्लियर पावर के लिए। और जो अगली कंपनी है कंस्ट्रक्शन और फाइनेंस के लिए एल एन टी यानी लार्सन एंड टुब्रो, एक ब्लू चिप कंपनियां हैं जो कि आपको नज़र में रखनी चाहिए। लेकिन मैं कुछ एसएमई और स्मॉल कैप भी बताऊंगा जिसको कि आप नज़र में रख सकते हैं। पाँच लाख चौदह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, ये कंपनी भी उस फील्ड में काम करती है। अगली जो कंपनी है दोस्तों, वो छोटी-छोटी कंपनियां हैं जिसको कि आपको नज़र में रखना चाहिए, जैसे कि वालचंद नगर के बारे में बात करेंगे, वालचंद नगर इंडस्ट्रीज लिमिटेड के बारे में बात करेंगे। इसमें आशीष कचोलिया साहब का स्टेक है फोर परसेंट का और मात्र एक हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। आप यहाँ पे देख पाओगे दो सौ सत्ताईस के प्राइस पे ट्रेड कर रही है, दो सौ उनहत्तर का हाई है और संतावन का लो है। तो आप चाहो तो इस पर भी नज़र बना के रख सकते हो। वालचंद नगर आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है और आपके पैसे को मल्टीप्लाई कर सकता है। आशीष कचोलिया जी कहाँ हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी फ़िलहाल में यहाँ पे हम शेयर होल्डिंग पैटर्न में आ जाएंगे।
और यहाँ पे जब आप देखेंगे कि पब्लिक शेयर होल्डिंग में नीचे जाएंगे तो आपको मिलेगा कि आशीष कचौलिया भी इस stock में है। इसमें अजय उपाध्याय भी हैं, यहाँ पे आप देखिए ये भी एक अच्छे निवेशक हैं, इनको भी आप नज़र में बना के रख सकते हैं। आशीष कचौलिया जी का स्टेक 3.17% है। उन्होंने फ़िलहाल में स्टेक लिया है, देख सकते हैं कि इसी तिमाही मार्च 24 के आसपास स्टेक लिया है वालचंद नगर इंडस्ट्रीज लिमिटेड के में। तो अब हम बढ़ते हैं अगले stock की तरफ। अभी तो इसमें परफॉर्मेंस नहीं दिख रहा है, लेकिन आने वाले समय में ये stocks ज़रूर लंबा भागेंगे। अगला जो stock है यह एक एसएमई का stock है, एमिक फोर्जिंग। जी हाँ दोस्तों, आप एमिक फोर्जिंग को ले सकते हैं। अगर आप एमिक फोर्जिंग नहीं लेना चाहते तो उसके बदले रामकृष्ण फोर्जिंग है, उसको आप ले सकते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया रामकृष्ण फोर्जिंग, आप यहाँ पे देख सकते हो रामकृष्ण फोर्जिंग के बारे में मैं बात कर रहा था। तो यहाँ पे इस stock को भी आप फोकस में रख सकते हो। ये stock भी आपको अच्छा बन, भला रिटर्न बना के दे सकता है। अगला जो stock है दोस्तों उसके बारे में बात करेंगे। अगला जो stock है वो है डी पी वायर्स। इस stock को भी आप फोकस में रखना, ये stock भी आपको अच्छा रिटर्न दे सकता है। आठ सौ इक्कीस रुपये का मार्केट कैप है, 530 का प्राइस है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और N S C B S E दोनों पे लिस्टेड है। यहाँ पे एक चीज़ और मैं कहूँगा कि इसके आप चाहो तो इसके बदले और भी stock देख सकते हो, लेकिन इस, इस शेयर में कुछ खास है, इस कारण मैं इस stock को लेकर आया हूँ। इसको आप देखना और नज़र में बना के रखना। अगर गिरावट में मिले तो आप इसे एक्युमुलेट कर सकते हो और रख सकते हो। अगला जो stock है दोस्तों उसके बारे में बात करेंगे। अगर पावर जनरेशन होगा तो इसको सप्लाई के लिए भी कोई चाहिए, तो ऐसे में आप टाटा पावर को देख सकते हो। टाटा पावर जो कि इस फील्ड में बेहतरीन काम करता है। चार सौ पंद्रह रुपये का प्राइस है, एक लाख बत्तीस हज़ार चार सौ उन्यासी करोड़ का मार्केट कैप है। तो ऐसे में कुछ कंपनियां हो गई जिसके बारे में मैंने आपके साथ चर्चा की। आपको क्या लगता है कि जो न्यूक्लियर पावर का सेगमेंट है कितना ज़्यादा ग्रो करेगा, आ, इसमें जो लाभान्वित कंपनियां हैं वो कौन सी होगी, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर।